हेलो एवरिवन, वेलकम तो माई चैनल, तो फ्रेंस आज हम बनाएंगे चिकन एग बासकेट जो की फैब्रिक से बना होगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, तो इसके लिए मैं बिल्कुल बेसिक सा सिंपल सा चिकन ड्रॉ कर रही हूँ, तो ये इसका पूरा बेस होग ये हमारा पूरा बेस है, ये इसके हेड का क्राउन है, ये इसकी चोंच है, और ये विंग्स है, विंग्स दो बनाने हैं, मैं एक बना के अभी बता रही हूँ, ये इसका नीचे का बेस है, पर्स, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, और फाइड, तो ये पांच पार्ट हो गए है इसके दो पीसेज बनाने होंगे, इसके दो पीसेज बनाने, इसका एक पीस बनाना है, इसका एक पीस बनाना है, और इसका एक पीस बनाना है, इसकी आईज हो गई, ये मैं एक सिंपल सा बेसिक सा बना रही हूँ फिर से, ताकि आपको समझ में आ जाए, नीचे जॉइंट क तो ये मैंने newspaper पे cut कर लिया है सारे pieces को तो आप screenshot ले लेना या आप newspaper पे cut करके आप देख लेना कि कितना बड़ा चोटा बनाना है आप अपने requirement के हिसाब से cut कर लीजिएगा pieces को चलिए fabric पे आते हैं तो इक quilt pieces simply quilt किया है मैंने ये main fabric है, बीच में form है और ये lining है तो करना क्या है, जहाँ पे मैंने draw किया है इस पे पहले stitching लगानी है इसके बाद हम कपड़े को cut करेंगे, पहले कपड़े को cut नहीं करना है तो दोनों पार्ट पे मैं पहले stitching लगा लूँगी इस तरीके से जहाँ जहाँ पे line खीची होई है एक्स्ट्रा कपड़े को cut करना है बहुत ध्यान से करिएगा stitching ना कटें, तो दोनों पार्ट मैंने ready कर लिया, ये lining होगी इस तरीके से हमें दो पार्ट को ready करने है तो जो हमारा main कपड़ा है उसको एक side करना है और तरह से एक side से stitching लगानी है और फिर पूरा palette लेना है, तो देखिए अब हमारे दोनों जो है yellow आला part दोनों side हो गया है ओपर से फिर top stitch लगा रही हूँ मैं तो दोनों पार्ट को same way में prepare करेंगे तो ये दोनों त्यार हो गया मेरा अब मैंने ये fuse paper लिया है, इसे pasting paper भी कहते हैं जिसमें neckline वगरा बनाते हैं तो इस तरह से मैंने wings draw कर लिया, fuse paper रखे और ये cut कर रही हो फिर मैंने ये fabric लिया है, दोनों right side है, ये उपर वाली wrong side है जिपकने वाला part नीचे है और गरम presses को चिपका लिया तो सारे patterns को इसी तरीके से हमें set करना है कपड़े पे तो दोनों wings कर लिया, ये जो उसकी neck पे नीचे होता है ना वाला part है तो किनारे किनारे हमें सिलाही चलानी है और इतने दूर का gap छोड़ना है stitching लगाते हुए ये gap छोड़ा मैंने, extra कपड़ा कट कर लिया, फिर ये जो gap था यहां से कपड़े को पलट लेना है पुरे fabric को पलटने के बाद सारे edges, corners को अच्छे से निकाल लीजेगा और top stitch लगा दीजेगा तो मैंने दोनों part ready कर लिया, ये उपर का crown है, इसका ये इतना वाला portion छोड़ दीजेगा, इतना बाकी पूरा stitch लगाना है तो इस तरीके से देखें, stitch लगाया, कपड़े को पलट लिया, तो सेम method से सारे जितने भी मैंने patterns कट किये न, सबको इसी तरीके से त्यार कर लेना है ये सारे patterns ready हो गए, तो इस तरीके से 2-2 inch की मुझे line कीचनी है, roughly कीचिएगा, 2 inch के gap में 2 inch की line कीचनी है तो दोनो wings पे यही pattern ready करना है, stitching लगा लेनी है, अब मैं इस पे चोच बनाऊंगी तो कपड़े को double करके ऊपर चलाना है V-shape में, और जो ये straight line ही छोड़ देनी है, मैं wings को इस पे set करना है, इसके body पे, थोड़ा सा उठाते होए set करिएगा दोनों तरफ फिस्टिश लगा लिया मैंने, तो हाफ हाफ फिस्टिश लगाईएगा, पूरी wings फिस्टिश नहीं करना है अब हम सारे patterns को इस तरह से set करेंगे, तो pin से secure कर लिया मैंने, ताकि ये सिलते समय ही लेना चोच वगेरा सब लगा लूँगी मैं, ये सारा सब कुछ मैंने set कर लिया यहां से हमें सिलना शुरू करना है, ये 3.5 इंच का gap मान लिजिया आप अपने requirement के हिसाब से बना लिजियेगा, मैं अपनी chicken के हिसाब से बता रही हूँ आपको तो ये वाला part पूरा सिल लेना है हमें तो इस तरीके से एक foot का gap देते हुए, पूरी stitching लगानी है मुझे ये पूरी stitching हो गई ये देखे, ये beach का gap है, ये वाला अब क्या करना है, base बनाना है, base के लिए मैंने कपड़े को quilt किया है, वो भी रफली measurement बताती हूँ, बहुत वैसे तो बड़ा ही है ये तो 10 x 10.5 इंच का मैंने लिया है नीचे का base इस तरीके से fix कर लूँगी pin से, ताकि stitching करते समय ये हिले ना तो पूरे जो नीचे basket का area आ रहा ना, पूरा फैला कर अच्छे से fix कर लीजेगा इस तरीके से मैं corners पे सारी सिलाई लगा लूँगी तो base के साब से कपड़ा बड़ा है जो भी extra है जितना भी सब cut कर लीजेगा तो मैंने cut कर लिया, base हो गया इसका अब मैं इस तरीके से piping लगा दूँगी चारो तरफ से finishing के साथ तो जो भी धागे रेशी है सबंदर चले जाएंगे और finishing से हमारा base ready हो जाएगा तो देखिए हमारा base बन गया यह हमारी देखिए यह जो विंग्स हैंके पूरे नहीं सिलने जब आप कोई weighted सामान रखोगे ना तो विंग्स वैसे भी फैल जाएंगे तो यह glue है फैब्री ग्लू बिल्कुल नहीं निकलता इसे गुगली आई मैंने fix कर दिया आप सबसे अच्छी बात इसकी यह है friends कि यह दुलने पूरी तरह से washable है क्योंकि फैब्रिक से बना है जब भी गंदा हो जाएं तो आप इसको धुल भी सकते हो और फिर से उसकर सकते हो तो यह इसका final look है देखिए kitchen counter पे और अपने dining table पे आप fruits रखके भी से decoration के लिए उसक कर सकते हो बच्चों के stationary सामान रखने के लिए उसकर सकते हो तो बहुत beautiful सा हमारा यह piece ready हुआ है winter season स्टार्ट हो गया फ्रेज में वैसे भी एक नहीं रखने तो आप इस तरह से decoration में उसकर सकते हो वीडियो को like, share, channel को subscribe करिएगा मैं मिलती हूँ next video में bye thanks for watching